Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel So दोस्तों आज की ये वीडियो TCS NQT Updates और Queries से Related है 4th Part है 2019 से लेके 2022 batch तक इसमें सारे updates है आप 2020 batch के हैं 21, 22, 2019 आप सभी के लिए बहुत सारे updates है कुछ queries है जो कि हम इस वीडियो में solve करेंगे इसी कर साथ मैं आपको यहाँ पर बतादू कि यहाँ पर जो भी information है उसे मैंने थोड़ा research किया है आज सुबे से मैं इसके बार में पढ़ ही रहा था तो अब मैं आपको बतादू कि यहाँ पर कुछ इस टाइप से information से कि TCS send कर रही है survey mail 2021 batch को interview के लिए 2019 और 2020 batch को wait करना है क्या survey mail के लिए कौनसी batch को अगस्ट या नवंबर का NQT pack खरीदना है क्या वो consider करेंगे previous NQT score for 2022 batch यह अगस्ट और free NQT क्या same है complete information 200 plus queries solve होई है तो बिना जरी करें वीडियो को start करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू काफी सारे candidates है जो 2021 batch हैं उन्हें TCS की तरफ से survey mail भेजा जा रहा है survey mail एक ऐसा mail होता है जिसमें आपको अपनी details जो है उसे fill करना पड़ता है इसी के सासाथ मैं आपको यहाँ पर बता दू कि यह आपका interview schedule की एक process रहती है कि यहाँ पर आपको अपनी जो है details फिल करना पड़ती है survey form को fill करना पड़ता है उसके बाद आपका interview schedule होता है उसमें और वो depend करता है कि वो ninja और digital post के लिए मतलब महाँ पर ऐसा रहता है दोस्तों कि आपका interview schedule होता है on the basis of your performance सबसे पहले वो आपको ninja offer करते हैं अगर आपका performance और अच्छा रहता है तो वो opportunity भी देते है तो 2021 batch candidates को mail आ रहे हैं तो मैं अभी आपको यहाँ पर बता दू कि 2021 batch है और अगर आपका score अच्छा है ठीक है आपका score अच्छा है मान लीजे cognitive में भी आपका genuine score है और IT programming में भी आपका अच्छा score है तो मैं आपको बता दू मैं आपको एक suggestion दूँगा कि आप August और November NQT का pack मत purchase कीजे क्योंकि उन्होंने पहले ही बोला था मतलब TCS NQT की website पे पहले से ही बता दिया गया था कि if you want to wish to improve your score so you can give that exam ओके so this is the most important point for 2021 batch if you want to if you want or if you wish to improve your score in the particular subject or in the particular NQT so you can give that exam otherwise don't give that exam okay if I talk about 2019 and 2020 batch should you wait for your survey mail तो 2019 और 2020 batch candidates को मैं आपर बता दू कि यहाँ पर जब TCS एक का hiring pattern follow करती है क्योंकि TCS की तरफ से अभी 2022 batch की hiring आ गई 21 batch की भी अभी survey mail भेजा जा रहा है तो 2019 और 2020 batch को मैं यह suggestion देना चाहूंगा अगर आपका score अच्छा है तो कोई दिक्कत नहीं है आप उस score के साथ वो 2 साल तक valid रहेगा उस score के साथ अगर उस बीच में कभी TCS team की business requirement बड़ी hiring आ गई आप दे दीजेगा कोई दिक्कत नहीं है पर आप अभी अगस्ट और नवंबर NQT तभी खरीदे जब आपको अपना score बढ़ाना हो क्योंकि दोस्तों यह totally depend रहता है TCS team में कि वो क्या consider करते हैं इसी के साथ साथ यहाँ पर यह भी depend करता है कि आप अपना score बढ़ाना चाहते तो exam दे सकते हैं तो 2019 और 2020 batch को मैं बताना चाहूंगा देखे survey mail जो रहेगा उसके लिए आप wait कैसे कर सकते हैं TCS team पर totally depend होता है अभी requirements थी मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही video डाली थी कि 40,000 freshers को TCS IR करेंगे बहुत जल्दी और यहाँ पर hiring भी start हो गई है आपको चैनल पर एक से एक update और queries से लगातर videos मिलने वाली है जिसमें मैं आपको बहुत सारे points जो है उनको clear करूंगा अब मैं आपको बता दू क्या consider करेंगे previous NQT इसको 2022 batch के लिए तो ध्यान से आज सुभे वाली वीडियो में ही देखेगा मैं आपको सारे comments के जवाब देदूँगा मैंने आप सभी के comments पढ़ लिया मैं केक करके जवाब देंगे preparation भी देखेंगे important जब हम apply for drive पर यह option पर गए थे तो वहाँ पर क्या लिखा the short listing for next round will be decided basis your test performance please note that communication related to test communicated by TCS iron team अब दोस्तों ऐसा हो सकता है उन्होंने यहाँ पर test के performance दिख दिया है मतलब यहाँ पर यह जो test है वो free NQT वाला ही शायद consider करने वाले हैं और august NQT TCS tired up companies के साथ है कुछ ऐसा concept हो सकता है TCS team ने अभी तक ऐसा कुछ confirm नहीं करा है पर यहाँ पर उन्होंने लिखा है test का performance अगर वो previous NQT का score consider कर लेते तो यहाँ पर आपको test के लिए register नहीं करना पड़ता है direct apply for drive करना पड़ता हमें यहाँ से logic लगाना है हमने test भी select करा है test location मतलब उसी के साथ साथ हमने जो test कहा से देना है हमें remote देना है इन center देना है तो मतलब वो यह वाला test का score ही consider करेंगे अब दोस्तों मैं आपको बता दू अगस्ट और free NQT same है जहां तक मैं बता हूँ मुझे लग रहा ही कि यह दोनों different है पर TCS team जैसे ही confirm करती कि मैं आपको एक और बार update दे दूँगा पर मुझे लग रहा है यह बहुत different है क्योंकि यहाँ पर totally different है अगस्ट NQT सारी दूसरी batches के लिए भी है और free NQT only 2022 batch के लिए अब मैं आपको यहाँ पर बता दूँ मैंने आपके बहुत सारी queries पड़ी थी इसी के साथ मैंने यहाँ पर देखा था कि आपकी बहुत सारी queries है मैं सबके जवाब दे दूँगा और 2022 batch आप ready रही है क्योंकि आप चैनल पर एक से एक वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको preparations भी बता दूँगा English में भी आजाएगी वीडियो जिसमें आप सभी को कोई भी दिक्कत ना है क्योंकि काफी सारे candidates मुझे बोलते हैं कि English में भी आप वीडियो बना दीजिये करिये तो मैं वहाँ पर वीडियो बना दूँगा इसी के साथ हम preparation करेंगे हमारे पास कुछ 1 month 1 month 10 days है हम ये एक प्रॉक्स मान के चलते हैं क्योंकि 30 अगस्त तक उन्होंने बोला है तो registration की वीडियो तो आ गई है registration कर लीजेगा 15 अगस्त जो है वो last date है और बागी हम बहुत अच् थेगा thanks for watching the video